नमस्कार, आप देख रहे हैं ईटी मनी बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर। मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल और बजट नज़दीक आ चुका है और ऐसे में तमाम लोगों की एक्सपेक्टेशंस क्या है, उम्मीदें क्या है वित्त मंत्री साहिबा से, उससे आज हम शो की शुरुआत करते हैं। लेकिन इसके अलावा और भी कई सारे ऐसे मुद्दे हैं आपके फाइनेंशियल पोर्टफोलियो को लेकर जिस पर हम शो पर बात करेंगे। शुरुआत करते हैं ऑन the show के साथ। Millennium Mams की महिला निवेशकों के बीच पहुंची ET Now Swadesh की टीम। Millennium Mams की महिलाओं ने निवेश की बारीकियों पर खुलकर चर्चा की, साथ ही 2023 के बजट से उनकी क्या उम्मीदें हैं ये भी बताई। अब भारत में भी लें कैरवान टूरिज्म का मज़ा, जाने कहाँ डेवलप हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर, क्या है कैरवान टूरिज्म का मकसद जिसके लिए कैरवान टूरिज्म है खास, बताएंगे आपको आज। क्या पोर्टफोलियो में ज़्यादा फंड का मतलब ज़्यादा रिटर्न होता है, कैसे बने स्मार्ट निवेशक, लंबी अवधि के लिए क्या हो निवेश की रणनीति, जानेंगे आज हमारे एक्सपर्ट से। चलिए आज शो की शुरुआत करते हैं एक बेहद खास चर्चा के साथ। बजट में बस अब कुछ ही दिन दूर है और ऐसे में वित्त मंत्री साहिबा से हर कोई, यानी कॉर्पोरेट से लेके सेक्टर लीडर से लेके एक आम टैक्स पेयर से लेके हर कोई अपनी विश लिस्ट, अपनी उम्मीदें जो है वो लगाकर बैठा हुआ है, विश लिस्ट लेकर तैयार है। तो ऐसे में ईटी मनी बनो अपना फाइनेंस मिनिस्टर पहुंचा मिलेनियम मैम ऑर्गेनाइजेशन की महिला निवेशकों के पास। ये महिलाएं कामकाजी हैं और साथ ही शेयर बाजार में निवेश भी करती हैं और इनकी वित्त मंत्री साहिबा से क्या क्या मांग है दिखाते हैं। हर साल इंतज़ार रहता है बजट का ताकि आपकी जेब में थोड़े से ज़्यादा पैसे हों और आप ज़्यादा खर्च कर पाए। तो यहाँ पर अब की बार बजट से क्या क्या उम्मीदें हैं, कॉर्पोरेट से लेके सेक्टर रिप्रेजेंटेटिव्स को लेके और टैक्स पेयर, एक आम टैक्स पेयर को, यही सब जानने की कोशिश है हमारी। और आज मैं आ गई हूँ बहुत ही उम्दा महिला निवेशकों के बीच में जो न सिर्फ बाज़ार में निवेश करती हैं बल्कि बाज़ार को पढ़ती भी हैं, समझती भी हैं और उसके मुताबिक अपनी रणनीति भी बनाती हैं। और अब की बार जो हमारी वित्त मंत्री साहिबा हैं उनसे इन्हें बहुत सारी उम्मीदें हैं। Millennium मैम ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और महिलाओं की आर्थिक सशक्तिकरण में अपना योगदान दे रही है, उन्हें न सिर्फ आर्थिक आज़ादी के बारे में समझा रही है बल्कि किस तरह से निवेश की रणनीति को समझकर अपने आर्थिक सपनों को वो उड़ान दे सके इसकी समझाइश देती हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी इस बेहद खास पेशकश में। और ये सभी कामकाजी महिला हैं, वर्किंग प्रोफेशनल हैं और इन्वेस्टर्स भी हैं और इनकी न सिर्फ अपनी निजी पर्सनल टैक्स को लेकर डिमांड है, बल्कि क्योंकि ये बाजार में निवेश भी करती हैं तो तमाम सेक्टर्स को लेकर भी इनकी डिमांड है। तो मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले हम सेक्टर डिमांड्स को लेकर शुरुआत करते हैं, बताइए।
धन्यवाद कविता। दिस टाइम uh, मुझे लगता है कि फाइनेंस मिनिस्टर को uh, थोड़े ज़्यादा पैसे देने चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री को uh, आगे बढ़ाने बढ़ाने के लिए।
हम्म बूस्ट करने के लिए।
इंफ्रास्ट्रक्चर uh, से क्या होता है कि सीमेंट इंडस्ट्री है, कि लॉजिस्टिक्स इंडस्ट्री है या स्टील इंडस्ट्री है, उनका विकास और होएगा।
हम्म
छोटे छोटे शहरों को अगर हम रेल, रोड, मेट्रो रेल से कनेक्ट करें तो उन उन लोगों का विकास भी और होएगा।
हम्म
वहाँ से सामान अर्बन सिटीज़ में जल्दी पहुँचेगा, सेल फास्ट होएगा, तो इससे उन लोग का विकास भी होएगा, नेशन का भी विकास होएगा।
हम्म टोटली।
तो इस रिक्वेस्ट that ये टाइम बजट में से अगर prime minister Sitharaman can give थोड़े और पैसे ये सेक्टर में खर्च करें तो इकोनॉमिक एक्टिविटी का विकास I think बहुत उमदा और डबल हो जाएगा।
हम्म एब्सोल्युटली।
Thank you कविता.
तो सेक्टर्स के लिहाज से ये डिमांड हमने देखी और साथ ही जैसे जैसे हमने देखा कि इकोनॉमी खुल रही है और कोविड के फेज से हम बाहर आ रहे हैं, तमाम सेक्टर्स ने पिकअप भी करना शुरू किया है। लेकिन एक चीज़ जो यहाँ पर हमें ज़रूर ही बात करनी चाहिए वो है महिलाओं का सशक्तिकरण, विमेन एम्पावरमेंट को लेकर और ख़ासतौर से और महिलाओं को वर्किंग फोर्स में लेकर आना और एंटरप्रेन्योरशिप के लिए उनको बढ़ावा देना, ये बहुत बड़ा एक कदम हो सकता है अगर बजट में इस पर फोकस किया जाए तो।
एब्सोल्युटली कविता, हम हमेशा वुमेन के बारे में बात करते हैं, महिला के बारे में बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण के बारे में या इक्वालिटी महिला और पुरुष के बीच में बात करते हैं।
हम्म
पर अगर अगर हम गौर से देखें तो हमारे बजट में एक्चुअली ऐसा कुछ खास है जो वुमेन के लिए स्पेशल है या महिला के लिए स्पेशल है।
बिल्कुल।
uh, अगर सीनियर सिटीजन्स के लिए या सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए एक अलग श्रेणी दी गई है बजट में, तो मे बी अगर हम महिलाओं के लिए भी एक अलग श्रेणी दी जाए तो ये हमारे लिए बढ़ावा होगा।
बिल्कुल। हम्म फायदेमंद होगा। बिल्कुल।
वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप या उद्यमी के लिए अगर आ, हम कुछ जात आ, कुछ कंसेशन या रियासत दे उनको या कुछ क्रेडिट सपोर्ट दे तो वो बहुत हेल्पफुल रहेगा उनको आगे बढ़ने के लिए।
हम्म हाँ हाँ। बिल्कुल।
और टैक्स पेयर्स जो हमारी जनता है उसमें से पचास प्रतिशत विमेन है, महिलाएं हैं, तो उनके लिए टैक्स द्वारा कुछ कंसेशन या बेनिफिट दे तो वो उनके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा।
हाँ। हम्म बिल्कुल।
एंड हमारी प्राइम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर एक महिला खुद है, इसके लिए अगर वो चाहती है कि हमारी महिलाओं का विकास हो तो ये बजट में ऐसे रिफॉर्म्स होने चाहिए जिससे हम विमेन को बढ़ावा दे सके और यही हम चाहते हैं कि हमारे बजट में हो।
हम्म हम्म। हाँ। बिल्कुल, तो वित्त मंत्री साहिबा के लिए ये तमाम डिमांड्स हैं, लेकिन आ, मैं अगली डिमांड पर जाऊं उससे पहले आप सब बाज़ार में निवेश करती हैं, है ना? तो एक तो आपका पोर्टफोलियो होगा और दूसरा आपके स्पाउसेस का पोर्टफोलियो होगा। किसका पोर्टफोलियो ज़्यादा कमा के दे रहा है, मुझे ये बताइए। आपका? बिल्कुल, वाह, मेरे ख्याल से ये अपने आप में काबिल तारीफ़ है, है ना? आप लोग साथ में बैठते हो एक दूसरे की और बोलते हो देखो मैंने ज़्यादा कमाया है तुमसे, है ये महीने ये ये महीने मेरे मेरे पोर्टफोलियो ज़्यादा परफॉर्म किया है, ऐसा होता है? Do you
कभी कभी बट मोर देन that हम लोग जब पैसा आता है and the market is correct, the market is at the space we we like it to be, we go shopping.
हाँ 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 हाँ, oh lovely lovely love.
तो हम निकलते हैं शॉपिंग के लिए। <laughs> That is what we look forward to.
So so there is a shopping fund जो आप लोग बनाते हो अपने पोर्टफोलियो से, उसके अलावा like like
Shopping for the market, in the market.
ओ अच्छा, स्टॉक शॉपिंग की बात हो रही है, शेयर शॉपिंग की बात हो रही है।
Yes, yes, yes.
But then tell me one thing no, because आप सब एकदम वर्किंग वुमेन है, है ना? तो अभी जो पोर्टफोलियो आप लोग बना रहे हो उसमें कोई फाइनेंशियल गोल्स अपने रखे हैं?
Financial goals रहते हैं, यस, uh, थोड़े बहुत, but not from the stock market personally, because stock market we look at long term investing.
रहते हैं? हाँ, Exactly,
So value investing आप जब लॉन्ग टर्म देखते हैं, then you can not be talk looking at short term goals. So कुछ लॉन्ग टर्म गोल्स, यस, हाँ जी, वो तो हमेशा है।
Absolutely. नहीं, लेकिन बकेट लिस्ट वाले तो होंगे ना, है ना, है ना?
हाँ जी, यस यस।
तो तो क्या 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 प्लान किया अब तक? यहाँ पे भी कुछ बोलो ना, क्या क्या प्लान किया अब तक? कहाँ घूमने जाना है, क्या करना है, बकेट लिस्ट में क्या क्या है?
Investing bucket list,
invest investment से बकेट लिस्ट जो अपने शौक पूरे करने की होती है।
इन्वेस्टमेंट से बकेट लिस्ट।
हाँ,
I think घूमना फिरना तो चला ही रहता है।
होता ही रहता, चलता रहता है ना। हाँ
I think long term investments के लिए जो देखते हैं, it's really कि पैसा डबल हो, कितने सालों में डबल हो,
हाँ हाँ, करोगे क्या डबल करके? करना क्या है?
सिक्योरिटी।
और
हम लोग की डेली लाइफस्टाइल में तो फ़र्क नहीं पड़ने वाला इससे।
Okay okay okay.
So this is really more,
So आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी है चाहिए और इसीलिए पोर्टफोलियो भी बनाया गया है। आप फाइनेंशियली फाइनेंशियल फ्रीडम, आर्थिक आज़ादी ये चाहिए, ये सब ये, ये सबसे बड़ा मकसद है और ये सबसे बड़ा मकसद हर किसी के पोर्टफोलियो का होना चाहिए और न केवल महिला निवेशकों का, हर तरह के निवेशकों का मकसद ये होना चाहिए।
बिल्कुल जी।
इनफैक्ट आप, आप किसी भी उम्र के हो, आपकी इंटेंशन, आपकी जो नीयत है एक निवेश रणनीति बनाने की, वो यही होनी चाहिए कि आप आगे चलकर अपनी ज़िंदगी में आर्थिक आज़ादी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप पा सके। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपसे शुरू करते हैं सेक्टर डिमांड।
मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, उद्योग में uh, पीएलआई स्कीम का बहुत महत्व है एंड इसका बहुत uh, फ़ायदा भी हुआ है।
हम्म, हाँ, ओके,
इस बजट में हमें चाहिए कि थोड़े और इंडस्ट्रीज़ ऐड किए जाएं लिस्ट में, इंसेंटिव्स दी जाएं उनको। एमएसएमई सेक्टर के लिए uh, थोड़ा और uh, सोच, थोड़ी और कंसेशंस, कोविड का काफ़ी इम्पैक्ट रहा है उन पे, तो उस डायरेक्शन में थोड़ा और गवर्नमेंट का सपोर्ट चाहिए।
राइट, हम्म, ओके,
uh, इस बजट में हमारी जो चाइना प्लस वन जो सब बोलते हैं स्ट्रैटेजी है, uh, इंडिया को अपना शेयर मैन्युफैक्चरिंग में बढ़ाने की ज़रूरत है और इस बजट में इंडिकेशन आना चाहिए बहुत क्लियरली कि हमारा इंटेंशन बहुत uh, गंभीर है इस डायरेक्शन में, लॉन्ग टर्म है और सपोर्ट दिया जाएगा इस सेक्टर को।
हम्म, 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 बिल्कुल, हम्म,
हमारा जो एक्सपोर्ट है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है।
बिल्कुल,
हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट 10 साल में सबसे हाई लेवल पे है अभी, तो एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स चाहिए, उनके लिए कंसेशंस चाहिए।
हम्म,
एंड हमारा जो इंडस्ट्रियल शेयर है जीडीपी में अभी करीबन 25% के आसपास है, इसको बढ़ाने की ज़रूरत है।
हम्म,
तो इसके लिए इंसेंटिव्स मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए, tax concessions, interest rate concessions,
थोड़ा सा और उनको पुश दिया जाए, है ना।
काफ़ी कुछ पुश दिया जाए।
चलिए, तो यहाँ पे ये तमाम दायरे जो हैं वो बढ़ाने चाहिए, लेकिन महंगाई की आप में से किसी ने अब तक बात नहीं की है, इसकी कोई चिंता नहीं है क्या? सुपर कूल लग रही है बिल्कुल मुझे एकदम, महंगाई नो टेंशन एट ऑल। घर का बजट मतलब बहुत अच्छा चल रहा है, है ना? ठीक चल रहा है, कोई कोई कटौती नहीं हो रही है ना? हफ्ते में चार बार खाने जाने की बजाय हम तीन बार जा रहे हैं, ऐसा नहीं हुआ कि हुआ है? <laughs>
देखिए, हर घर में अलग अलग बात चल रही है, लेकिन ओवरऑल जैसे इतना हमें नहीं लगा है कि ज़्यादा हमने कट करना पड़ा है, लेकिन हम थोड़ा स्मार्टली, थोड़ा एफिशिएंटली पूरा हम अपना प्लान बनाते हैं।
हाँ, ओके, हम्म, बिल्कुल,
और जैसे आप पूछ रहे थे ये इन्वेस्टमेंट का हमारा एंड गोल क्या है, हाँ, वो जो फ्लेक्सिबिलिटी आती है जब भी पोर्टफोलियो बढ़ता है, हाँ, और जो सिक्योरिटी, जैसे हमारे फ्रेंड बोल रहे थे, जो सिक्योरिटी आता है, it gives us a lot of, हमको बहुत um, uh, जैसे peace of mind almost like, because ये हम लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हैं।
हाँ। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है,
We are not doing uh, day trading, we're not looking at short-term gains.
Right,
What we're looking at here is really a long-term security, long-term flexibility.
जहां पर Compounding का फायदा मिलेगा, है ना?
Absolutely, absolutely.
हम्म,
जहाँ हम अपने पैसे के लिए नहीं, पैसे हमारे लिए काम करें।
बहुत जरूरी। और बाद में नौकरी छोड़ के दुनिया के हर कोने में जाके बैठो और वहां से काम करो, why not, है ना?
जी, <laughs> why not? Why not?
इस, इससे बेहतर और सोच और जिंदगी क्या हो सकती है। <laughs> बहरहाल आपकी क्या है उम्मीदें?
Uh, थोड़ा एग्रीकल्चर में हम टच करेंगे कि एग्रीकल्चर तो फोकस एरिया रहेगा बजट में।
हम्म।
यहाँ गवर्नमेंट थोड़ा अपना स्पेंडिंग बढ़ाए, हर सेक्टर की मांग है तो हमारी भी मांग है, एग्रीकल्चर में थोड़ा फोकस बढ़ाए स्पेंडिंग में।
हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अगर ये और प्रोग्राम अनाउंस करे वेयर हाउसिंग में या कोल्ड चेन में, इरिगेशन में, सो ये एरिया हम थोड़ा ध्यान से देखेंगे।
हम्म।
सब्सिडी uh, की बात करें तो डायरेक्ट सब्सिडी जैसे फर्टिलाइज़र सब्सिडी में ज़्यादा uh, बदलाव नहीं हाँ, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन इंटरेस्ट रेट सब्सिडी के थ्रू अगर ये ज़्यादा थोड़ा पुश करे तो ये अच्छा रहेगा।
हम्म। ओके, यहाँ पे किसी विमेन इन्वेस्टर ने आ, आ, निवेश में छूट की या टैक्स वैक्स कम करने की डिमांड की नहीं है अब तक लगता। सबका पोर्टफोलियो डबल हो गया है मेरे ख्याल से, उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता।
हम यही
<laughs> बताइए।
नहीं, अगर डबल हुआ है तो हमें टैक्स भी तो बचाना चाहिए ना, इसलिए हम सोच रहे हैं, होप कर रहे हैं कि निर्मला जी हमारा टैक्स इतना प्रॉफिट थोड़ा बचा के रखेंगे और हमारे हाथ में देंगे और इसकी long term capital gain tax में कोई बढ़त ना हो और या अब डिविडेंड इंटरेस्ट, डिविडेंड इनकम में भी वो ना टच करें हमें।
बिल्कुल बचाना चाहिए। क्या मांगे हैं फिर? हाँ। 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 हम्म। ओके।
तो वी आर होपिंग स्पेशली महिला निवेशकों के लिए अगर वो कुछ कर सकें इस बारे में तो बहुत ही अच्छा रहेगा।
हाँ। हाँ।
एंड इवन बॉन्ड मार्केट में भी अगर you know for women investors to make it strength in the bond market today, उसके लिए भी बहुत कुछ करना चाहिए उन्हें।
right. है ना? आप में से कितने सारे लोगों की फिक्स्ड डिपॉजिट्स हैं?
सबकी
सबकी, सबकी फिक्स्ड डिपॉजिट्स हैं, लेकिन अच्छे डाइवर्सिफाइड भी है ना, मतलब एक फिक्स्ड डिपॉजिट भी हो गया, इक्विटी में भी हो गया और बाकी जगह।
वो पोर्टफोलियो की प्लानिंग करनी पड़ती है ना कि आपका फिक्स्ड डिपॉजिट में इतना परसेंटेज डालेंगे,
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
फिक्स्ड डिपॉजिट में कितना परसेंटेज डालेंगे, आपका लो रिस्क, थोड़ा हायर रिस्क, कैपिटल मार्केट्स में क्या डालेंगे, उसकी तो प्लानिंग करनी पड़ती है ना।
हाँ, हाँ, हाँ। तो रिस्क आप सब समझते हैं ना, हर एसेट क्लास की अपनी अपनी क्या क्या जोखिम होती है और कितनी आप लोगों की जोखिम उठाने की क्षमता उसके मुताबिक इन्वेस्ट करते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, जो कैपिटल मार्केट्स में पैसा डालते हैं वो उतना होना चाहिए कि अगर आपका खो जाए तो आपकी डेली लिविंग में फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए।
हाँ, हाँ, फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, है ना?
ये सोच समझ के एंट्री करनी चाहिए।
हम्म, हम्म,
आपकी जो क्रिटिकल कैपिटल है, आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मेंटेन करने का जो पैसा है, वो कैपिटल मार्केट में नहीं डालना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। और बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल से, हमने पैंडेमिक के दौरान बहुत सारी विमेन इन्वेस्टर्स को पार्टिसिपेट करते हुए देखा है ना इक्विटी में। आप लोग ने कब से ऑन एन एवरेज तकरीबन कितने साल से शुरू किया होगा निवेश करना?
दो तीन साल।
तीन चार सालों से, है ना? और अभी देखो इनके पोर्टफोलियो डबल है, डबल है कि नहीं है? <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। मैम आप बताइए।
सो uh, मैं uh, बात करना चाहूँगी फिस्कल डेफिसिट के बारे में। सो, जैसे हम जानते हैं हमारी सरकार uh, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया।
हम्म।
सो, um, ये नंबर हमें सर ने हमारे क्लासेस में uh, बहुत इंपॉर्टेंस दी है। तो uh, जैसे हमने देखा कि uh, हमारा फिस्कल डेफिसिट अनाउंस हुआ था 6.4 परसेंट तो हम ये देखना चाहेंगे कि गवर्नमेंट ने इसे मेंटेन कर पाई है कि नहीं और अगले साल के लिए भी वो क्या अनाउंस करने वाली है। तो आ, हमारे दो साल कोविड में निकल गए तो फिस्कल डेफिसिट ज़्यादा थी लेकिन आ, अब आ, हम चाहते हैं कि एक रोड मैप हमें फाइनेंस मिनिस्टर दे जिसमें वो इसको चार परसेंट पे लेके आए। तो मेरा कंसर्न इसलिए है फिस्कल डेफिसिट के लिए क्योंकि हम देखते हैं जब गवर्नमेंट उधार लेती है तो मनी सप्लाई कम हो जाती है इकोनॉमी में और उससे आपकी इंटरेस्ट कॉस्ट बढ़ती है।
हम्म।
लाइक प्राइवेट सेक्टर पे प्रेशर पड़ती है तो इंटरेस्ट कॉस्ट से मुझे फ़र्क पड़ता है because EMI मेरी बढ़ती है।
बट हाँ।
तो आ, ये सब देखते हुए मैं चाहती हूँ कि फिस्कल डेफिसिट एक कंट्रोल होए और प्लस ये बहुत एक पॉलिटिकली सेंसिटिव नंबर भी है।
हम्म।
हमारा इलेक्शन सामने है तो आ, उसके उसको मद्देनज़र रखते हुए फाइनेंस मिनिस्टर को एक रोड मैप हमें टुवर्ड्स फोर परसेंट देनी चाहिए।
हम्म। मुझे आप ये बताइए कि आपने ईएमआई का जिक्र किया तो मुझे जानना है कि आप सब क्योंकि वर्किंग वुमेन है तो अपना लोन पोर्टफोलियो, अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो और अपना जो डेली रोज़ का जो आपका खर्चा होता है महीने का, इन सब में आप बैलेंस कैसे करते हो? मतलब इसके पीछे नुस्खा क्या है? मतलब मुझे मुझे पता है कि आ, आ, मेरी मम्मी का क्या नुस्खा है, लेकिन हर किसी का अपना नुस्खा होता है, हर महिला का अपना नुस्खा होता है घर चलाने का। फाइनेंस मिनिस्टर होती है ना क्योंकि ये घर की।
<laughs> घर चलाने का तो नुस्खा होता है, each one will I guess have their own styles, but the main thing is like you said, जो स्टॉक मार्केट में पढ़ाई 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 करके समझ के, that's very important and I think that takes you forward everywhere.
बताइए। हाँ। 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 हाँ, आप आप लोग क्योंकि मिलेनियम मैम ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं और यहाँ पर तो मैं जो देख रही हूँ महिलाएं वर्किंग वुमेन है, लेकिन आ, क्या इस ऑर्गेनाइजेशन में होम मेकर्स भी पार्टिसिपेट करती हैं?
Yes, absolutely. Actually home makers के लिए it's it's a great opportunity क्योंकि they all have surplus, like my friend just said, तो सरप्लस बजट को ही हम लोग, मतलब सरप्लस मनी को, that's what goes into the stock market and वो learning and you know independence होना, that is very important for us महिला।
बिल्कुल। हम्म। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बताइए आपकी क्या मांग है?
तो uh, मैं जाऊंगी सीधा आयकर की तरफ, direct taxes and definitely 80C exemption limits.
हाँ।
So that is one way that uh, Sitharaman ji can help us. Uh, increasing the exemption maybe डेढ़ लाख से तीन लाख तक करें, तो उससे क्या होगा कि जो सब मिडिल क्लास स्पेशली, जैसे सीतारमन जी ने भी कहा कि वो मिडिल क्लास की हैं, she understands the pains of the middle class. So उससे the people will be able to save more and eventually the liquidity market में जो है वो बढ़ेगी.
हम्म।
So that is something we are looking forward to. And जैसे सबने कहा अभी चुनाव का बजट है, सो uh, मोदी जी बहुत तो कुछ नहीं करेंगे, but he will not disturb the situation, but definitely some concession, some freebies and specially हम विमेन के लिए.
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल, कुछ तो पैसा हाथ में बचे ताकि ता, ताकि डिमांड को भी और कंजम्पशन को भी चर्न आउट करने का मौका मिले।
Yes,
तो मेरे ख्याल से पर्सनल टैक्स को लेकर तो हर किसी की यही चाहत है और बहुत लंबे समय से पेंडिंग भी है। काफ़ी समय से हमने देखा है कि एटीसी में कुछ बदलाव नहीं हुए हैं।
चेंजेस नहीं हुए।
तो बहरहाल ये तो हमारी डिमांड है विमेन इन्वेस्टर्स की, लेकिन मिलेनियम मैम ऑर्गेनाइजेशन जो है खास बजट के दिन बजट एक साथ देख भी रहा है, इसको लेके क्या प्लानिंग है ज़रा बताएं, और जो जुड़ना चाहते हैं वो कैसे जुड़ सकते हैं?
हाँ जी, हमारा Facebook page, Instagram page, we are very active, please देखिएगा Millennium Mams. And on the day of the budget first February को हम लोग सुबह ग्यारह से ग्यारह बजे से बजट देखेंगे, सीतारमन जी की स्पीच सुनेंगे और फिर mister Dhanuka who is our mentor वो पूरी एनालिसिस करते हैं। सो, वो भी हम लोग साथ में देखने वाले हैं। It's going to be a Zoom session by mister Dhanuka from Calcutta. So please join us and we will be 500 plus women, 300 physically in different cities and बाकी Facebook Live, YouTube Live पे. So please do join us.
चलिए, तो ये होने वाली है बजट पाठशाला मिलेनियम मैम ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, समय निकाला अपने दिन में से और इस चर्चा में आपने शिरकत की और अपनी उम्मीदें बताई और साथ ही अपने ज़रिए तमाम महिला निवेशक जो कि अब तक इन्वेस्ट नहीं कर पाई हैं उन्हें आपने प्रेरणा दी। Thank you so much. Thank you.